बढ़ते अगली खबर की ओर। रांची के मोरहाबादी में आम लोगों की सुरक्षा मुहैया कराने वाले सहायक पुलिसकर्मी पिछले 14 दिनों से आंदोलनरत हैं। मोरहाबादी मैदान में खुले आसमान के नीचे अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। ऐसे में ना शौचालय की व्यवस्था है और ना ही पीने के लिए पानी की व्यवस्था। जिला पुलिस में सीधा समायोजन की मांग को लेकर ये लोग राजभवन का घेराव करने निकले, लेकिन उन्हें रास्ते में ही रोक दिया गया। आपको बता दें कि साल 2017 में दस हजार के वेतन पर इनकी नियुक्ति थी। सात साल बाद भी वेतन में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई। इससे पहले 2020 और 2021 में भी सहायक पुलिसकर्मियों ने आंदोलन किया था, लेकिन आश्वासन के बाद इन्हें कुछ नहीं मिला। सात साल बाद भी वेतन में कोई बढ़ोतरी नहीं होने पर सहायक पुलिसकर्मियों के सब्र का बांध टूट गया और मोरहाबादी में धरना दे रहे सहायक पुलिसकर्मियों का सब्र का बांध टूट गया है। राजभवन का घेराव करने निकले सहायक पुलिसकर्मी, सुरक्षा बलों ने रास्ते में ही रोका। खुले आसमान के नीचे चौदह दिनों से दे रहे धरना। सीधा समायोजन की मांग कर रहे सहायक पुलिसकर्मी। 2017 में 10,000 के वेतन पर हुई थी नियुक्ति। 2020 और 2021 में भी सहायक पुलिसकर्मियों ने किया था आंदोलन। सात साल बाद भी वेतन में कोई बढ़ोतरी नहीं। सहायक पुलिसकर्मियों का टूट रहा सब्र का बांध।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।